Hello my dear students, welcome to my channel. आज इस वीडियो में आपके साथ grade10 क्वाड्रेटिक इक्वेशन की प्रॉब्लम सम्स आपको समझा रही हूँ। चलिए शुरू करते हैं। A book seller buys a number of books for rupees 1760. If he had bought four more books for the same amount, each book would have cost rupees 22 less. How many books did he buy? तो बुक सेलर जो बुक बाय कर रहा है उसकी अमाउंट सेम है, नंबर ऑफ बुक्स जो है वो चेंज हो रही है। तो कैसे करेंगे इक्वेशन, चलिए देखते हैं। तो पहले हमको क्या अज्यूम करना है, जो हमको पूछा गया है क्वेश्चन में, how many books did he buy, तो इस वैल्यू को हम अज्यूम करेंगे। So let the book seller buy X books. Book seller कितनी बुक्स बाय करेगा, एक्स, वो हम सपोज करेंगे। फॉर अमाउंट तो सेम दिए हमको, तो वो अमाउंट लिखेंगे फॉर 1760। अब तो कॉस्ट ऑफ बुक कैसे होती, पर बुक की कॉस्ट कैसे निकलती है, total amount upon the number of books the book seller has brought. तो वो उस, उस रेशियो से हमको मिलेगा कॉस्ट ऑफ ईच बुक। तो हमको, हमने क्या किया है यहाँ पे, अब नंबर ऑफ बुक हमने क्या अज्यूम किया है, एक्स। टोटल अमाउंट हमारे पास है 1760। सो कॉस्ट ऑफ ईच बुक का वैल्यू क्या होगा, one seven six rupees one seven six zero by X. अब दूसरा जो हमारा क्वेश्चन है उसमें क्या पूछा है, उसमें क्या कंडीशन दिया है, उसमें कंडीशन ये दी है कि if he had bought four more books for the same amount, four more books, तो हमने जो बुक अज्यूम किया है एक्स बुक्स, उसमें फोर मोर ऐड हो रहा है। So again the cost of X plus four हो जाएगा। क्यों? क्योंकि फोर मोर, मोर मतलब ऐड करना है, तो एक्स प्लस फोर बुक्स क्या है, उसकी अमाउंट कितनी है, अमाउंट सेम ही है रुपीज़ 1760, उतने ही अमाउंट में उसने फोर मोर बुक्स ऐड अगर वो बाय करता है बुक सेलर, तो कॉस्ट ऑफ ईच बुक क्या हो जाएगा, ये दूसरी जो वैल्यू है उसका कॉस्ट ऑफ ईच बुक क्या हो जाएगा, amount, total amount of rupees upon number of books, तो रुपीज़ 1760 अपॉन एक्स प्लस फोर। तो इस तरीके से हम पर बुक का कॉस्ट निकालेंगे।
तो अब क्वेश्चन में क्या दिया है? क्वेश्चन में ये दिया है कि each, uh, if he had bought four more books for the same amount, each book would have cost rupees twenty two less. तो वो बुक्स में से ट्वेंटी टू रुपीज़ उसको लेस देने पड़ते। तो कैसे होता है वो इक्वेशन? तो हमारे पास जो बुक्स हैं, अ, total books, uh, cost of each book, जब बुक्स, बुक का नंबर है एक्स, उस वो इक्वेशन, वो वैल्यू माइनस जब फोर मोर बुक्स बाई करेंगे तो उसकी जो कॉस्ट ऑफ ईच बुक आएगी उसको करेंगे तो उसका हमको क्या डिफरेंस आ रहा है ट्वेंटी टू, जो क्वेश्चन में दिया है हमको। तो इस तरीके से इक्वेशन फॉर्म करेंगे। अब इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो इसमें से वन सेवन सिक्स ज़ीरो जो न्यूमरेटर में है वो कॉमन है, वो इसलिए कॉमन बाहर निकाला, ब्रैकेट रखा, और जब कॉमन बाहर निकल जाएगा तो यहाँ पे फर्स्ट टर्म में क्या बचेगा one upon x minus sign as it is, and second term में क्या बचेगा one upon x plus four is equal to twenty two. अब ये जो वन सेवन सिक्स ज़ीरो वैल्यू है वो लेफ्ट हैंड साइड में, अ, मल्टीप्लिकेशन फॉर्म में है यहाँ पर, तो जब वो राइट हैंड साइड जाएगा तो डिवीजन में चला जाएगा, मतलब डिनोमिनेटर में चला जाएगा यहाँ पे नीचे। तो इस तरीके से हो जाएगा twenty two upon one thousand seven hundred sixty. और जो हमारा लेफ्ट हैंड साइड में जो टर्म है one upon x minus one upon x plus four, वो एज इट इज़ रहेगा। तो अब आगे सॉल्व करते हैं इस इक्वेशन को। अब लेफ्ट हैंड साइड का जो ये टर्म है उसमें हम एल सी एम ले लेंगे, दोनों जो डिनोमिनेटर है उनको मल्टीप्लाई करेंगे। फर्स्ट टर्म में यहाँ पे x है नीचे, x minus x plus four नहीं है तो न्यूमरेटर में x प्लस फोर मल्टीप्लाई किया। सेकेंड टर्म में देखो तो x प्लस फोर है, x नहीं है, तो यहाँ पे न्यूमरेटर में x मल्टीप्लाई किया इस तरीके से, एंड यहाँ का जो फ्रैक्शन है उसको सिंप्लीफाई किया हमने, तो आया आंसर हमारा वन अपॉन एटी। अब यहाँ पे जो है ये ब्रैकेट खोल देंगे न्यूमरेटर का, यहाँ पे न्यूमरेटर का ब्रैकेट खोलेंगे तो x, अ, प्लस x माइनस x जो आ रहा है वो कैंसिल हो जाएगा यहाँ पे इस तरीके से, और यहाँ पे डिनोमिनेटर में x multiply by x becomes x square और x multiply by four becomes four x, तो प्लस साइन जो है यहाँ पे वो plus four x is equal to one upon eighty as it is. I hope आपको ये क्लियर है। अब नेक्स्ट देखते हैं तो क्या आएगा फोर अपॉन, ये सिंप्लीफाई करके मैंने जस्ट ऐसे ही लिखा है इक्वेशन दोबारा से। अब इसको आगे सॉल्व करना है तो हमारा क्या वैल्यू आया, तो यहाँ पे जो हमारा इक्वेशन था, यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये जो 80 है वो 4 से मल्टीप्लाई हो रहा है और x square plus four x है वो क्रॉस मल्टीप्लाई हो रहा है दोनों टर्म्स। तो इसलिए यहाँ पे हमारा क्या आंसर आया, ये 320 आंसर आया। तो x plus four x is equal to three twenty. I hope ये 320 कैसे आया ये आपको समझ में आ गया। मैंने ऊपर लिखा है फोर इंटू एटी जो किया है क्रॉस मल्टीप्लाई से। अब ये जो हमको मिली इक्वेशन, क्वाड्रेटिक इक्वेशन मिल गई हमें। अब ये 320 का हम फैक्टर्स निकालेंगे। यहाँ पे मैंने साइड में रफ वर्क करके बताया है आपको कि 320 का ऐसे फैक्टर्स निकालना है इस तरीके से, और फिर उन फैक्टर्स को हम इस तरीके से उसका कॉम्बिनेशन करके ऐसे दो नंबर्स चूज़ करेंगे कि हमें उसका जो आंसर मिले वो प्लस फोर मिले, क्योंकि हमारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन में मिडल टर्म जो है वो प्लस फोर एक्स है। तो इस तरीके से सिक्सटीन इंटू ट्वेंटी करेंगे और, अ, इस दो नंबर को हम प्लस ट्वेंटी और माइनस सिक्सटीन करते हैं तो हमको आंसर मिलता है प्लस फोर। तो हम ये दो फैक्टर्स जो है वो सिलेक्ट करेंगे, प्लस ट्वेंटी और सिक्स माइनस सिक्सटीन। तो इस तरीके से हम ये फैक्टर्स ढूंढते हैं बीच वाले। अब, अब ये इक्वेशन हो गई हमारी। अब जो फर्स्ट टू टर्म्स हैं हमारे, ये फर्स्ट टू टर्म्स है उसमें से कॉमन निकालेंगे x, तो क्या बचेगा x plus twenty minus sixteen common अगर निकालेंगे तो अंदर क्या बचेगा x, ये माइनस कॉमन निकला है तो यहाँ पे जो माइनस साइन है वो प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा। जब भी हम माइनस साइन कॉमन निकालते हैं तो साइन चेंज हो जाती है, तो x प्लस ट्वेंटी हो जाता है। क्यों? क्योंकि जब हम ये 16 को वापस अंदर मल्टीप्लाई करेंगे, 16 इंटू एक्स बनेगा सिक्सटीन एक्स और माइनस सिक्सटीन प्लस ट्वेंटी बनेगा माइनस थर्टी टू। तो इसलिए हमको जो है जब भी हम माइनस साइन कॉमन निकालते हैं बाहर तो जो, अ, माइनस साइन वाले टर्म्स होते हैं वो प्लस हो जाते हैं। अब क्या करेंगे, इन सारे में से इन दोनों जो नंबर्स हैं उसमें से x प्लस ट्वेंटी कॉमन है तो x प्लस ट्वेंटी कॉमन निकाला तो क्या बच गया हमारे पास x माइनस सिक्सटीन, तो x minus sixteen is equal to zero, x minus sixteen equal to zero and x plus twenty equal to zero. ये प्लस ट्वेंटी को हम राइट हैंड साइड लेके जा रहे हैं तो x इक्वल टू हो गया माइनस ट्वेंटी। ये माइनस सिक्सटीन को हम राइट हैंड साइड लेके जा रहे हैं तो x इक्वल टू हो गया प्लस सिक्सटीन। अब हमारी जो बुक्स हैं, नंबर ऑफ बुक्स तो नेगेटिव नहीं हो सकती है, तो ये वैल्यू हम कंसिडर नहीं करेंगे या नहीं लेंगे, हम x इक्वल टू सिक्सटीन ये वैल्यू लेंगे। तो hence the book seller has brought sixteen books. अब इस वैल्यू को हम जब हमारे जो हमने अज्यूम की थी इक्वेशन उसमें डालेंगे तो हमें सेम आंसर मिलेगा ट्वेंटी टू। तो यहाँ पे मैंने चेक भी आपको बताया है ताकि आपको कंफर्म हो जाए एग्ज़ाम में कि आपका आंसर सही है। तो हमारी इक्वेशन क्या थी, one seven six zero by x minus one seven six zero upon x plus four. X की जगह हमने डाला सिक्सटीन। इस तरीके से उनको सॉल्व किया तो हमको क्या आंसर मिला, ट्वेंटी टू। तो ये हमारी इक्वेशन जो मिली वो राइट है। तो इस तरीके से हम हमारी ये वाली इक्वेशंस चेक भी कर सकते हैं। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन जो है कैसे सॉल्व करना है वो समझ में आ गया होगा। अगर आपको मेरे वीडियो समझ में आते हैं तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए मेरी चैनल को। Thank you and thanks for watching.